हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त। आज हम बात करेंगे electrical के बारे में। electrical के बारे में आपको पता है, electrical में एक कोर्स होता है Electromagnetic Induction, उसी के बारे में बात करेंगे कि Electromagnetic Induction होता क्या है और ये हमारा किस काम में लगता है। ठीक है, उससे पहले आप अगर मेरे चैनल पर नया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसका साइड में रहने वाला बेल का आइकन को दबा के ऑल सिलेक्शन कर दीजिए ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। चलिए ठीक है, बात करते हैं Electromagnetic Induction क्या होता है। ठीक है, Electromagnetic Induction, Electromagnetic Induction आप देख पा रहे हैं, इसका मतलब है मैग्नेटिक इंडक्शन और electromagnetic is the production of an electromotive force across an electrical conductor in a changing of magnetic field. इसका मतलब यही है कि जो ईएमएफ प्रोड्यूस होता है एक कंडक्टर का अंदर, एक कंडक्टर का अंदर अगर ईएमएफ प्रोड्यूस होता है और वो मैग्नेटिक फोर्स का चेंजिंग का वजह से, तो फिर उसको Electromagnetic Induction बोलते हैं। जैसे कि आपको मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ। ठीक है, सोचिए यहाँ पर ए दो मैग्नेट है, ठीक है, देख पा रहे हैं आप दो मैग्नेट, और बीच में एक, एक बीच में एक कंडक्टर है। ठीक है, ये इलेक्ट्रिक कंडक्टर है और उसका बीच में आपको ये क्या है ना, ये देख रहे हैं, ये क्या है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स है जो इस मैग्नेट से, से वो मैग्नेट हो जाता है। ये क्या है, एन एस और एन एस, देख पा रहे हैं ना। ये इसका वजह से जो ईएमएफ इसका अंदर ईएमएफ जो ईएमएफ मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ओके, जो क्रिएट होता है, जो इंड्यूस होता है, इस प्रोसेस को Electromagnetic Induction बोलते हैं। ठीक है, इसके बारे में मैं स्क्रीन पर देखते हैं, आपकी स्क्रीन पे इसको लिख दीजिए, मैं स्क्रीन पे दे रहा हूँ। ओके, चलिए ठीक है, इसको किसने डिस्कवर किया था? इसको माइकल फैराडे ने, फैराडे ने नाइन सॉरी एटीन थर्टी वन को डिस्कवर किया था और उनका नाम पे दो लॉ भी उन्होंने निकाला था, एक Faraday's फर्स्ट लॉ और सेकेंड है फैराडेज सेकेंड लॉ। चलिए हम Faraday's फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ के बारे में बात कर देते हैं। ठीक है, Faraday's first law, Faraday's first law ये बोलता है कि first law state that whenever a conductor caught by a magnetic lines of the force an EMF is induced in it. मतलब जैसे आप देख रहे हैं कि क्या बोलता है, अगर, अगर कंडक्टर कुछ एक कंडक्टर अगर कट होता है मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स के अंदर से, तो यहाँ पर ईएमएफ क्रिएट होता है। जैसे कि आप यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे हैं कि ये क्या है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स, मतलब देख पा रहे हैं मैग्नेटिक लाइंस, और ये क्या एक कंडक्टर है, कंडक्टर कट कर रहा है, यहाँ पर कट कर रहा है ना, इस, इसके थ्रू करेक्ट है, तो इसी के वजह से ईएमएफ क्रिएट होता है। इसकी है, ये है फर्स्ट लॉ। और सेकेंड लॉ ये बोलता है कि, सेकेंड लॉ क्या बोलता है आप देख लीजिए, first law second law state that the value of EMF produced, जो भी जो ईएमएफ प्रोड्यूस होता है उसका value is directly proportional to the rate of changes of the flux linked with the conductor. मतलब जितना भी, जितना भी फ्लक्स लिंकेज होता है इसका कंडक्टर, कंडक्टर में कट होके लिंक होता है ना फ्लक्स यहाँ पर, जो rate of change of the flux linked with conductor, ये जो फ्लक्स लिंक होता है इस कंडक्टर का, तो उस फ्लक्स डायरेक्ट प्रोपोर्शनल क्या किसके साथ होता है, ईएमएफ के साथ है। क्या होता है फ्लक्स, फ्लक्स लिंकेज लिंक्ड, मतलब जो फ्लक्स लिंक्ड और ईएमएफ, ईएमएफ और फ्लक्स लिंक्ड ये दोनों डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होते हैं। मतलब अगर ईएमएफ कमेगा तो फ्लक्स भी कम हो जाएगा, अगर फ्लक्स बढ़ेगा तो ईएमएफ बढ़ेगा। यही है फर्स्ट फास्ट लॉ सेकंड लॉ, ठीक है। हम ये अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप कृपया मेरा चैनल को सब्सक्राइब तो कर देंगे और लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए। और आगे हम इसके बारे में और भी बात करेंगे और मोटर, जनरेटर और ट्रांसफार्मर के बारे में पढ़ेंगे और कैसे कैसे ये होता है। और उसके बाद अगले वीडियो में हम देखेंगे Fleming's first Fleming's right hand rule and left hand rule, मतलब फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल और लेफ्ट हैंड रूल कौन सा मोटर में, कौन सा जनरेटर में, कौन सा जनरेटर में यूज होता है उसके बारे में देखेंगे। और आप सब्सक्राइब कर दीजिए। इतना ही नहीं, आपको पता है कि आजकल का इंडस्ट्री में ऑटोमेशन सिस्टम हो गया है, तो ऑटोमेशन सिस्टम में बारे में भी बात करेंगे, electrical और ऑटोमेशन का अंदर क्या लिंक है और उसमें क्या क्या यूज होता है, जैसे कि सेंसर, ट्रांसमीटर, बहुत चीज़ है, डायोड क्या है, ये सब, इस सब के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो आपको वीडियो लगा तो लाइक कीजिए। Thank you.